Hello everyone, this is Yamini Thukral welcoming you to Adda247 school. तो बच्चों आज हम chapter 11 biotechnology principle and processes का दूसरा सब टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं, जो कि है हमारा tools of recombinant dna technology. So last class के अंदर जो इसका लास्ट लेक्चर था उसके लास्ट सब टॉपिक में हमने पढ़ा था प्रिंसिपल्स ऑफ बायोटेक्नोलॉजी, कि बायोटेक्नोलॉजी किस किस प्रिंसिपल पे काम करता है और इसके अंदर कुछ कुछ चीज़ों की ज़रूरत होती है। तो उन्हीं चीज़ों को आज हम जानने के लिए आए हैं कि क्या-क्या टूल्स जो हैं हमारे recombinant dna technology के अंदर हमें चाहिए होते हैं। तो स्टार्ट करते हैं अपने इस वाले सब टॉपिक से। सो जेनेटिक इंजीनियरिंग या फिर recombinant dna technology हम कैसे अकम्प्लिश कर सकते हैं, हम कैसे अकम्प्लिश कर सकते हैं through the help of different tools. कुछ की टूल्स जो होते हैं हमें वो ज़रूरी होते हैं, जैसे कि मैंने आपको कल बताया था रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स हो गए। रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स जो कि मैंने आपको पिछले लेक्चर के अंदर बताया था क्या होते हैं, हमारे मॉलिक्यूलर सिजर्स होते हैं। क्या होते हैं? मॉलिक्यूलर सिजर्स होते हैं। ये डीएनए को कट करने में मदद करते हैं एट स्पेसिफिक पॉइंट्स, या तो एंड्स पे या फिर सेंटर में। पॉलीमरेज एंजाइम्स, लाइगेजेस, वेक्टर्स और होस्ट ऑर्गेनिजम्स। तो मेन जो हमारे पास की टूल्स हमें चाहिए होते हैं recombinant dna technology परफॉर्म करने के लिए वो कौन से होते हैं? Restriction enzymes, polymerase enzymes, ligases, vectors और मोस्ट इंपॉर्टेंटली हमारे पास एक होस्ट ऑर्गेनिज्म भी होना चाहिए। तो स्टार्ट करें अगर हम लोग रिस्ट्रिक्शन एंजाइम से, तो रिस्ट्रिक्शन एंजाइम जिनको हम लोग नॉर्मली क्या बोलते हैं, मॉलिक्यूलर सिजर्स बोलते हैं। नॉर्मली क्या बोलते हैं, मॉलिक्यूलर सिजर्स बोलते हैं। वो कौन सी क्लास ऑफ एंजाइम से बिलोंग करती है? बेसिक जो क्लास है वो एंजाइम की वो है हमारी न्यूक्लिएजेस। तो न्यूक्लिएजेस के अंदर ही हमारे क्या आते हैं, रिस्ट्रिक्शन एंजाइम आते हैं, जिनको कॉमनली हम लोग क्या बोलते हैं, मॉलिक्यूलर सिजर्स बोलते हैं। क्योंकि सिजर्स हम लोग क्यों बोलते हैं, क्योंकि वो लोग काटने का काम करते हैं। जो भी चीज काटने का काम करेगी उसे अल्टीमेटली हम लोग सिजर्स ही बोलेंगे। तो इसलिए इनको भी हमने क्या बोला है, मॉलिक्यूलर सिजर्स बोला है। सो, दो काइंड्स के होते हैं हमारे रिस्ट्रिक्शन एंजाइम, जो कि है फर्स्ट एक्सोन्यूक्लियस एंड एंडोन्यूक्लियस। मैंने एक छोटा सा ब्रीफ आपको ये जो था प्रिंसिपल्स ऑफ बायोटेक्नोलॉजी के अंदर दिया था कि जो रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स होते हैं वो बेस्ड ऑन द पोजीशन, वो कहाँ पे कट कर रहे हैं, वो दो तरीके के होते हैं, एक्सोन्यूक्लियसेस एंड एंडोन्यूक्लियसेस। एक्सोन्यूक्लियसेस क्या करते हैं, जो न्यूक्लियोटाइड्स हैं उनको रिमूव करते हैं from the ends of the DNA. DNA के एंड्स पे से अगर एंड्स ऑफ द डीएनए, पे क्लीव करते हैं तो वो क्या होता है हमारा? एक्सोन्यूक्लियेजेस ही होते हैं। क्या होते हैं? एक्सोन्यूक्लियेजेस, ठीक है। एंडोन्यूक्लियेसेस क्या करते हैं? They make specific cuts at specific position within the DNA. तो एंडो का मतलब इनसाइड, एंडो का मतलब क्या होता है हमारा? एंडो का मतलब होता है इनसाइड और एक्सो का मतलब क्या होता है? आउटसाइड। तो ये इस ट्रिक की वजह से आप लोग याद रख सकते हैं कि एंडोन्यूक्लियसेस कहाँ कट करेंगे? डीएनए के अंदर, यानी मिडल के अंदर कट करेंगे, और एक्सो कहाँ करेंगे? अगर उनका मतलब है आउटसाइड तो वो डीएनए के एंड्स पे कट करेंगे। तो हमें ये पता चल गया कि रिस्ट्रिक्शन एंजाइम बेसिकली क्या करते हैं, न्यूक्लियोटाइड बेसिस को कट करते हैं, क्लीव करते हैं डीएनए को at specific positions. For example the first restriction endonuclease Hind two, हमारा फर्स्ट रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस कौन सा है? हाइंड टू। बहुत ही इंपॉर्टेंट एमसीक्यू जो आपके क्वेश्चंस नीट के अंदर, CBSE के अंदर और भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अंदर आ सकता है, इवन सब्जेक्टिव में भी आ सकता है। तो जो फर्स्ट रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस था, एंडोन्यूक्लियस, एंडो का मतलब क्या होगा? डीएनए के सीक्वेंस के बीच में कट करेगा। तो हाइंड टू है हमारा फर्स्ट रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस जो कि कट करता है डीएनए मॉलिक्यूल्स को at a particular point by recognising specific sequences of six base pairs. ये सिक्स बेस पेयर्स का स्पेसिफिक सीक्वेंस जो है उसे रिकॉग्नाइज करता है और उसे ही क्लीव करता है डीएनए के अंदर। So this specific base sequence it is known as the recognition sequence. जो ये स्पेसिफिक सीक्वेंस होता है जो कि रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स आइडेंटिफाई करते हैं काटने के लिए, उसे हम लोग क्या बोलते हैं? रिकॉग्निशन सीक्वेंस बोलते हैं। तो हमें एक टर्म पता चल गई, क्या पता चल गई? रिकॉग्निशन सीक्वेंस। तो रिकॉग्निशन सीक्वेंस क्या होता है हमारा? वो स्पेसिफिक सीक्वेंस ऑफ डीएनए होता है जिस पे जाके रिस्ट्रिक्शन जो एंजाइम है हमारा वो जाके क्लीव करता है। तो हाइंड टू का कितने बेस पेयर्स का है हमारा? सिक्स बेस पेयर्स का हमारा हाइंड टू पे है। क्लियर? तो ये हमें पता चल गया कि रिकॉग्निशन सीक्वेंस क्या होता है। रिकॉग्निशन सीक्वेंस हमें पता चल गया कि क्या होता है। So the convention for naming these enzyme, the first letter of the names come from the genus and the second two letters come from the species. तो कैसे हम लोग इस, अ, रिस्ट्रिक्शन जो एंजाइम्स है इनकी नेमिंग कैसे करते हैं, इनकी बेसिक नेमिंग कैसे करते हैं? जो उसका फर्स्ट लेटर होगा, जैसे कि अगर हम लोग हाइंड टू का एग्जाम्पल लें, है ना, हाइंड टू का एग्जाम्पल लें तो एच जो है हमारा जीनस का स्टार्टिंग है, है ना। ये जो सेकंड दो लेटर्स हैं ये हमारे किसके हैं? स्पीशीज नेम के हैं।
और जैसे कि हमारा देखो इसमें eco R one, eco R one दिया हुआ है। इको आर वन में ई हमारा किससे है, जीनस नेम है जो कि है हमारा इशरिचिया कोलाई, ठीक है। R Y thirteen, the letter R is derived from the name of the strain. जो हमारा फिर ये डी आएगा, ये क्या है हमारा, name of the strain, name of strain. तो हमें पता चल गया जो फर्स्ट लेटर होता है वो हमारा होता है जीनस का फर्स्ट लेटर, जो नेक्स्ट टू, टू लेटर्स होते हैं वो हमारे स्पीशीज के होते हैं, और फिर लास्ट एक और लेटर जो आता है वो नेम ऑफ द स्ट्रेन होता है। Roman numbers following the names indicate the order in which the enzymes were isolated. तो ये हमारा क्या करता है, ऑर्डर ऑफ एंजाइम आइसोलेशन, कि वो फर्स्ट आइसोलेट हुआ था उस स्ट्रेन में से, सेकंड हुआ था, थर्ड हुआ था, तो हम उसे रोमन नंबर से इंडिकेट कर देते हैं। तो हमें नेमिंग क्लियर हो गई। नेमिंग में क्या है कि फर्स्ट जो लेटर है हमारा जीनस नेम है, सेकंड दो लेटर्स जो हैं, सेकंड और थर्ड वो हमारे स्पीशीज हैं, फोर्थ लेटर जो है हमारा क्या है, नेम ऑफ द स्ट्रेन है, और लास्ट जो हमारे रोमन न्यूमरल्स होते हैं वो क्या होते हैं, वो ऑर्डर बताते हैं कि किस ऑर्डर में जो है वो स्ट्रेन से डिराइव हुआ था एंजाइम। तो ये हमें क्लियर हो गया इसकी नेमिंग कैसे होती है रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स की। Each restriction endonuclease it recognizes a specific palindromic, palindromic sequence. Palindromic sequence क्या होता है? पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस का अगर मैं आपको एग्जांपल दूं, ये होता है। अगर हम इस वर्ड को यहां से पढ़ें और इस वर्ड को यहां से पढ़ें, ये दोनों ही वर्ड्स दोनों ही डायरेक्शन से अगर हम लोग पढ़ ले तो ये हमारा बिल्कुल सेम आएगा ना, मलयालम और मलयालम, है ना, ये हमारा सेम आएगा, ठीक है। तो ऐसे सीक्वेंसेस जिनको हम चाहे आगे से पढ़े चाहे पीछे से पढ़े वो सेम ही आते हैं, उनको हम लोग क्या बोलते हैं, पैलिंड्रोमिक सीक्वेंसेस बोलते हैं। तो हर एक रिकग्निशन, अ, रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस जो है वो रिकॉग्निशन सीक्वेंस पे जाके, अ, कट करता है। तो उस रिकॉग्निशन सीक्वेंस के अंदर क्या होता है, पैलिंड्रोमिक न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस होते हैं। क्या होते हैं, पैलिंड्रोमिक न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस होते हैं, जो कि ग्रुप ऑफ लेटर्स होते हैं that form the same words when read, read in both forward direction and the backward direction. जैसे कि यहाँ पे आया हमारा जी ए टी टी सी, अगर हम लोग इसको आगे से पढ़े तो ये क्या है, जी ए ए टी टी सी, और जब हम इसको बैकवर्ड पढ़े क्या ये सेम है, नहीं। तो वैसे ही मलयालम जैसे हमें जो है वर्ड्स देखने हैं कि वो हमारे क्या होंगे, पैलिंड्रोमिक सीक्वेंसेस होते हैं, कि उन्हें हम आगे से पढ़े उन्हें हम पीछे से पढ़े, वो दोनों ही सेम वर्ड देगा। तो जो हमारे रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियसेस होते हैं जो अंदर डीएनए के अंदर कट करते हैं, उनको ऐसे पैलिंड्रोमिक न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस पे जाके ही जो है वो कटिंग करते हैं। रिकॉग्निशन सीक्वेंस उनका क्या होता है, पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस होता है।
So the palindrome in DNA, it is a sequence of base pairs that read same on two strands when orientation of reading is kept the same. तो ये देखो जैसे G A A T T C, ये 5 प्राइम टू 3 प्राइम जा रहा है और 3 प्राइम टू 5 प्राइम हमारा क्या है, C T T A A G. तो हम इसे उल्टा यहाँ से पढ़ रहे हैं और यहाँ से पढ़ रहे हैं, ये बिल्कुल ही सेम है। तो ये एक तरीके का हमारा क्या हो गया, पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस हो गया। तो एंजाइम क्या करेगा, इस पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस को एक ही जगह पे जो है कट करेगा। EcoR1 cuts the DNA between the bases G and A only when the sequence GAATTC is present. तो क्या करेगा, वो उसे कट करेगा, GAA पे वो कट करेगा, यहाँ पे वो कट करेगा और यहाँ पे भी वो कट करेगा। तो उसे जब कट किया तो क्या बना जाता है, यहाँ पे स्टिकी एंड्स बन जाते हैं, यहाँ पे स्टिकी एंड्स बन जाते हैं। तो यहाँ से जो है वो ऐड होएगा यहाँ पे हमारा फॉरेन डीएनए और डीएनए फ्रैगमेंट्स जो है ज्वाइन कर जाएंगे, डीएनए फ्रैगमेंट्स जो है स्टिकी एंड्स पे ज्वाइन कर जाएंगे। ये हमारा इको आर वन का क्या है, मैकेनिज्म है। इको आर वन का ये मैकेनिज्म है, action of the restriction enzyme Eco R one. ये किस पे कट करता है, ये जी ए ए पे कट करता है। तो क्या सीक्वेंस है इसका, G A A T T C, और यहाँ पे आएगा। तो जब हम इसे 5 प्राइम से 3 प्राइम पढ़ रहे हैं और जब हम इसे 3 प्राइम से 5 प्राइम पढ़ रहे हैं तो आप देख सकते हो कि ये सीक्वेंस बिल्कुल ही सेम है। तो ये क्या करता है, इको आर वन यहाँ पे कट करता है और यहाँ पे कट करता है, तो सिर्फ जी सी ही आपस में ज्वाइंट रहते हैं, बाकी सारे जो हैं कट हो जाते हैं। तो जब ये कट हो जाएंगे तो हमारा ये क्या बनेगा, टी टी ए बचेगा, है ना, टी टी ए बचेगा, ये वाला पार्ट हमारा निकल जाएगा। तो फॉरेन डीएनए यहाँ पे आके ज्वाइन हो जाएगा और वो क्या बना देगा, हमारा रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनवा देगा। तो ये हमारा किसका सीक्वेंस होता है, इको आर वन जिस सीक्वेंस पे काम करता है ये उसका एग्जाम्पल है। So the restriction enzymes, they cut the strand of the DNA a little away from the center of the palindrome site. ये सेंटर पे जाके क्लिक, अ, कट नहीं करते हैं, जबकि ये थोड़ा सा सेंटर से डेविएट होके कट करते हैं इन पैलिंड्रोम सीक्वेंस में और between the same two bases on the opposite strands. The stickiness of the strands, it facilitates the action of the enzyme DNA ligase. मैंने आपको बताया था कि जो दो डीएनए स्ट्रैंड्स होते हैं वो किससे ज्वाइन होते हैं, हमारे डीएनए लाइगेज से ज्वाइन होते हैं। तो उधर से हमारी जो मॉलिक्यूलर सिजर्स है वो कट करती है सेंटर से थोड़ा सा आगे, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि G A A T T C, हमारा जो इको आर वन है वो यहाँ से कट कर रहा है, वो सेंटर से नहीं कट कर रहा, वो यहाँ से कट कर रहा है, है ना।
तो इसलिए ये सीक्वेंस, ये पैलिंड्रोम सीक्वेंस के थोड़े से आगे से कट करते हैं, सेंटर से कट नहीं करते। उसके बाद में जब फॉरेन डीएनए को वेक्टर डीएनए से जोड़ना होता है तो कौन सा एंजाइम आता है हमारा? डीएनए लाइगेज आता है। So the restriction endonucleases are used in genetic engineering to form recombinant molecules of DNA, जिसके अंदर डीएनए जो है हमारा डिफरेंट सोर्सेज से आके जुड़ जाता है। तो जेनेटिक इंजीनियरिंग के क्या होता है, अंदर क्या होता है कि हमारा वेक्टर के अंदर हमारा डीएनए ऑफ इंटरेस्ट को हम लोग जोड़ लेते हैं, फॉरेन डीएनए को हम लोग जोड़ के अपनी मर्जी का एक डीएनए बना के उसे होस्ट के अंदर इंट्रोड्यूस कर देते हैं। तो रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस यही तो करता है, ये जेनेटिक इंजीनियरिंग के अंदर रिकॉम्बिनेंट डीएनए को बनाने में मदद करता है। तो रिकॉम्बिनेंट डीएनए हमारा किसका बना होता है? रिकॉम्बिनेंट डीएनए के अंदर हमारा होता है क्या? Foreign DNA plus vector DNA जो उसे कैरी कर रहा है। और उसके बाद में ये लोग कहाँ जाते हैं? ये होस्ट के अंदर जाते हैं। तो ये होता है हमारा आरडीएनए का छोटा सा, जो मैंने आपको एक ब्रीफ दे दिया कि ऐसे ऐसे जो है ये फॉर्म होता है। वैसे बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, बहुत थोड़ा सा इजी लगेगा, मतलब इजी इसलिए लगेगा क्योंकि ये समझने वाला चैप्टर है, इसके अंदर कुछ भी रटने वाला नहीं है, सब कुछ समझने वाला है और सबका जो बेसिस है वो सेम रहता है, है ना। सबका बेसिस सेम रहता है कि हमने, अ, रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाना है तो हम कैसे कैसे बना सकते हैं। When cut the same restriction enzyme, the resultant DNA fragments have the same kinds of sticky ends and can be joined together using the DNA ligase. देखो ये हमारा फॉरेन डीएनए है और ये हमारा वेक्टर डीएनए है, तो हमारा सेम रिस्ट्रिक्शन एंजाइम जो है वेक्टर डीएनए और फॉरेन डीएनए को कट कर रहा है। फिर उसके बाद में लाइगेज जो है फॉरेन डीएनए और प्लाज्मिड को कनेक्ट करके क्या कर रहे हैं, उस डीएनए को जो है होस्ट के अंदर इंट्रोड्यूस कर रहे हैं थ्रू ट्रांसफॉर्मेशन, और उसके बाद में वो होस्ट मशीनरी के साथ डिवाइड करके सेल्स की डिवीजन हो रही है। ठीक है। Separation and the isolation of DNA fragments. The cutting of DNA by restriction endonucleases, वो क्या करता है, फ्रैगमेंट्स बना देता है। अब ये हमारा डीएनए सेगमेंट है, यहाँ से अगर रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस ने काटा तो हमारे ये फ्रैगमेंट्स बन गए ना, हमारे ये फ्रैगमेंट्स बन गए। तो यही लिखा है कि the cutting of DNA by the restriction endonuclease, वो क्या करता है, हमारा फ्रैगमेंट्स ऑफ डीएनए बनाता है। क्लियर? सो दीज फ्रैगमेंट्स, इनको हम लोग कैसे सेपरेट कर सकते हैं? By the technique of gel electrophoresis. So gel electrophoresis की टेक्निक से हम इन, अ, फ्रैगमेंट्स को सेपरेट कर सकते हैं। सो डीएनए फ्रैगमेंट्स हमारे क्या होते हैं, बेसिक नेगेटिवली चार्ज होते हैं, और वो क्या कर सकते हैं, जब हम उनको एनोड की तरफ फोर्स करेंगे मूव करने के लिए तो इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर वो जो है सेपरेट हो जाते हैं on the basis of size. जो स्मॉलर होगा वो सबसे आगे जाएगा, जो लार्जर पीस होगा वो पीछे आ जाएगा। सो इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर, मीडियम या फिर मैट्रिक्स के अंदर, इलेक्ट्रिक फील्ड के इन्फ्लुएंस के अंदर जो डीएनए फ्रैगमेंट्स हैं वो सेपरेट हो जाते हैं। छोटे वाला सबसे आगे होता है और सबसे लार्ज वाला सबसे पीछे होता है। और किसकी किसकी तरफ मूव कर रहे होते हैं? ये एनोड की तरफ मूव कर रहे होते हैं, क्योंकि ये जो होते हैं हमारे डीएनए फ्रैगमेंट्स नेगेटिवली चार्ज होते हैं। नेगेटिवली चार्ज क्यों होते हैं? क्योंकि इनके अंदर क्या होता है? हमारा फॉस्फेट ग्रुप होता है। क्या होता है? फॉस्फेट ग्रुप होता है। So the most commonly used matrix is agarose. Agarose हमारा जो होता है सबसे ज्यादा कॉमनली यूज होता है। ऐसा कुछ हमारा डीएनए, अ, सेपरेशन, डीएनए बैंड, आप जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस का कुछ ऐसा हमारा सेटअप रहता है। प्लेट होती है जिसके अंदर हम लोग जेल डालते हैं, जो कि कॉमनली हम लोग यूज करते हैं अगरोस, जो कि हमें सीवीड से मिलता है। किससे मिलता है? सीवीड से मिलता है। फिर डीएनए फ्रैगमेंट्स जो होते हैं सेपरेट होते हैं on the basis of sizes through the sieve effect which is provided by the agarose gel. So जो स्मॉलर फ्रेगमेंट होगा वो सबसे तेज जाएगा और जो सबसे लार्जर वाला होगा सबसे धीरे जाएगा। तो ऐसे कुछ हमें डीएनए फ्रैगमेंट्स दिखते हैं। देखो स्मॉलेस्ट वाला सबसे आगे है, है ना, स्मॉलेस्ट वाला सबसे आगे है, लार्जेस्ट वाला सबसे पीछे है। यहाँ पे जो होता है हमारे वेल्स के अंदर जो होता है डीएनए की लोडिंग होती है। डीएनए को लोड करने के बाद डीएनए को हम लोग रन करते हैं इन द इलेक्ट्रिक फील्ड, और जो लार्जेस्ट सेगमेंट होता है वो सबसे स्लो रह के वो सबसे पीछे पीछे रहता है वेल्स के पास, और जो स्मॉलेस्ट होता है वो एनोड की तरफ तेजी से भाग जाता है। So the separated DNA fragment, they can be visualized after staining the DNA with ethidium bromide, ETBR, ethidium bromide. इससे जो है हम डीएनए की स्टेनिंग करते हैं और उसके बाद में उसे एक्सपोज कर देते हैं द यूवी लाइट, जिससे कि हम जो ये फ्रैगमेंट्स देख पा रहे हैं ये हम स्टेनिंग के बाद ही देख पा रहे हैं। So the separated bands of DNA, they are separated from the agarose gel and extracted from the gel by the process known as elution. Elution के थ्रू ही जो डीएनए हमारा है सेपरेट हो जाता है फ्रॉम द अगरोज जेल और एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं हम लोग उसे जेल से, तो उसे क्या बोलते हैं? इल्यूजन बोलते हैं। और जो डीएनए फ्रैगमेंट है उसे हम लोग कैसे उसे हम लोग रिकॉम्बिनेशन में यूज कर सकते हैं। हमारा जीन, हमारा डीएनए ऑफ इंटरेस्ट हमें मिल जाता है तो उसे हम क्या करेंगे? रिकॉम्बिनेशन में यूज कर लेंगे, है ना। डीएनए का फ्रैगमेंट हमें मिल गया जो हमारे यूजफुल था, हमने वहां से निकाल के वेक्टर डीएनए के अंदर उसे डाल दिया। नेक्स्ट जो हमें चाहिए होता है रिस्ट्रिक्शन एंजाइम के बाद क्लोनिंग वेक्टर्स। क्लोनिंग वेक्टर्स क्या होते हैं हमारे? वो, वो डीएनए, अ, वेक्टर्स जो कि हमारा जो है डीएनए ऑफ इंटरेस्ट को लेके जाते हैं टू द होस्ट। सो हमारे ये क्या होते हैं बेसिकली प्लाज्मिड और बैक्टीरियोफेजेस जो होते हैं उन्हीं को हम लोग क्लोनिंग के लिए यूज करते हैं। जो प्लाज्मिड और बैक्टीरियोफेजेस होते हैं उन्हीं को हम लोग जो है क्लोनिंग के लिए यूज करते हैं, मतलब multiple copies of the gene of interest को बनाने के लिए। क्लोनिंग कहीं भी आए ना वर्ड बच्चे, तो क्लोनिंग का मतलब क्या होता है? क्लोनिंग का मतलब होता है मल्टीपल कॉपीज। क्लोनिंग का मतलब क्या होता है हमारा? मल्टीपल कॉपीज।
तो वही इसके अंदर बताया गया है कि जो प्लाज्मिड और बैक्टीरियोफेजेस हैं उनको हम लोग कॉमनली क्लोनिंग के अंदर यूज कर लेते हैं। किसके अंदर यूज करते हैं? क्लोनिंग के अंदर यूज करते हैं। क्यों? क्योंकि अगर वो फॉरेन डीएनए लेके जाएंगे होस्ट के अंदर, फिर होस्ट आगे रेप्लिकेशन वगैरह करेगा, अपने डॉटर सेल्स बनाएगा, तो उसके अंदर हमारी मल्टीपल कॉपीज बन गई ना डिजायर्ड डीएनए की, तो वो एक तरीके से क्या हो गई, हमारी क्लोनिंग ही हो गई, है ना। So they have the ability to replicate within the bacterial cells independent of the control of chromosomal DNA. Plasmid और बैक्टीरियोफाजेस ही क्यों हमारे जो है वेक्टर डीएनए होते हैं? क्योंकि वो बैक्टीरियल सेल्स के अंदर इजीली रेप्लिकेट कर लेते हैं और क्रोमोसोमल डीएनए के इन्फ्लुएंस से वो इंडिपेंडेंट है। So bacteriophages, because of their high number per cell, have very high copy numbers of their genome within the bacterial cells. Bacteriophages को इसलिए लेते हैं क्योंकि उनका जो कॉपी नंबर होता है वो बहुत ही ज़्यादा हाई होता है within the bacterial cell. So, uh, some plasmids may have only 1 or 2 copies per cell, whereas others may have 15 to 100 copies per cell. कितना हाई रेट है ना। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, जब हम कॉपीज पर सेल लेते हैं इसे हम लोग बोलते हैं कॉपी नंबर। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, कॉपी नंबर बोलते हैं कि एक बैक्टीरियल सेल के अंदर कितना नंबर है उनका, प्लाज्मिड का या बैक्टीरियोफेजेस का। तो कई कई प्लाज्मिड जो है ये एक या दो कॉपीज करते हैं, पर कई कई जो होते हैं 15 से 100 कॉपीज पर सेल भी ले आ जाते हैं और their numbers they can even go higher. So if we are able to link an alien piece of DNA with the bacteriophage और a plasmid DNA, we can multiply its numbers equal to the copy number of the plasmid और बैक्टीरियोफेजेस। तो जैसे अगर हमने एक फॉरेन डीएनए लिया है ना, फॉरेन डीएनए जो हमारा डीएनए ऑफ इंटरेस्ट था उसको हमने किसी वेक्टर के साथ जोड़ दिया, वेक्टर हमारा क्या होगा, या तो बैक्टीरियोफाज या फिर हमारा प्लाज्मिड। तो जब हम उसे, अ, प्लाज्मिड या फिर बैक्टीरियोफाज के साथ जोड़ रहे हैं तो हम ये देखेंगे कि जितनी बारी वो मल्टीप्लाई कर रहा है वो हमारे कॉपी नंबर से हम उसे एसोसिएट करके इक्वल कर सकते हैं कि हाँ इसकी इतनी कॉपीज बनेंगी सेल की, इतनी इसकी इतनी बनेंगी। So vectors used at present are engineered in such a way that they help easy linking of foreign DNA and selection of recombinant from non-recombinant. जो वेक्टर्स हम लोग आज यूज करते हैं वो किस लिए भी यूज होते हैं हमारे, वो इजीली डिस्टिंग्विश कर लेते हैं कि ये रिकॉम्बिनेंट सेल है और ये नॉन रिकॉम्बिनेंट सेल है। तो इसलिए आजकल के जो हमारे हैं वेक्टर्स वो बहुत हेल्प करते हैं easy linking of the foreign DNA and the selection of the recombinant from the non recombinant. So the following features that are required to facilitate cloning into a vector. Vector के अंदर हमें जब फॉरेन डीएनए इंसर्ट करना है तो क्या-क्या चीजें हम लोग देखते हैं, क्या-क्या उसके फीचर्स होते हैं, तो आइए जानते हैं। फर्स्ट है हमारा क्या, ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन। सबसे पहला क्या होना चाहिए उस वेक्टर के अंदर, ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन होना चाहिए। So this is a sequence from where the replication starts and any piece of DNA when linked to this sequence is also responsible for controlling the copy number of the linked DNA.
सबसे पहला वेक्टर के अंदर क्या होना चाहिए, ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन होना चाहिए, जिसको हम लोग ओराई भी बोलते हैं। तो इसके अंदर क्या होता है, ये वो सीक्वेंस होता है कि जहां पे हमारी रेप्लिकेशन स्टार्ट होती है, है ना। सो, जब हम किसी भी डीएनए के पीस को इस वेक्टर के साथ लिंक करेंगे, सो इससे पता चलेगा कि इस सीक्वेंस के थ्रू जो है हमारा जो डीएनए है, इंटरेस्ट वाला डीएनए है, वो रेप्लिकेट कर रहा है और इसके कॉपी नंबर से हमें पता चल जाएगा कि कितनी बारी वो रेप्लिकेट करेगा। So if one wants to recover many copies of the target DNA, it would be cloned into a vector whose origin support high copy number. So अगर किसी को फॉरेन डीएनए की बहुत ही ज़्यादा हाई कॉपीज चाहिए तो उसे देखना होता है कि कौन सा प्लाज्मिड या बैक्टीरियोफाज जो है उसका हाई कॉपी नंबर हो, वहीं पे उसे इंसर्ट करे, क्योंकि अल्टीमेटली वेक्टर्स के थ्रू ही वो लोग जो है रेप्लिकेट करेंगे और जितना उनका कॉपी नंबर होगा उतनी बारी वो रेप्लिकेट करेंगे। तो इसलिए जब भी फॉरेन डीएनए को इंसर्ट करना होता है वेक्टर के अंदर तो क्या देखा जाता है, हमारा कॉपी नंबर देखा जाता है। Selectable marker. In addition to ORI, the vector requires a selectable marker which help in identifying and, uh, eliminating non-transformants and selectively permitting the growth of the transformant. तो क्या होता है, ओराई के साथ साथ सेलेक्टेबल मार्कर भी होना बहुत ज़रूरी है। सेलेक्टेबल मार्कर क्या होता है, जो आइडेंटिफाई करने में मदद करता है कि ये रिकॉम्बिनेंट है और ये नॉन रिकॉम्बिनेंट है, इसकी ट्रांसफॉर्मेशन हो गई है और इसकी ट्रांसफॉर्मेशन नहीं हुई है। तो क्या करेंगे, जिसकी ट्रांसफॉर्मेशन हो गई है, जो ट्रांसफॉर्मेंट्स हैं उनकी ग्रोथ को ये लोग आगे बढ़ाएंगे और नॉन ट्रांसफॉर्मेंट्स की ग्रोथ को आइडेंटिफाई करके एलिमिनेट कर देंगे। थर्ड रिक्वायरमेंट क्या होती है ट्रांसफॉर्मेशन की, it is a procedure through which a piece of DNA it is introduced into the host bacterium. तो ट्रांसफॉर्मेशन क्या होता है, वो टेक्निक होती है जिसके थ्रू जो फॉरेन डीएनए, जो डीएनए ऑफ इंटरेस्ट है हमारा, उसको हम लोग कैसे इंट्रोड्यूस कर रहे हैं इन द होस्ट बैक्टीरियम, है ना। तो ट्रांसफॉर्मेशन ही हो गया। Normally the genes encoding the resistance to antibiotics such as the ampicillin, chloramphenicol, tetracycline और kanamycin, they are con-, uh, considered useful selectable markers. The normal E. coli cells do not carry resistance genes against any of these antibiotics. So selectable marker की हम लोग जब बात करें तो एंटीबायोटिक जो रेजिस्टेंस जीन होती है ये हमारी सेलेक्टेबल मार्कर की तरह हम लोग यूज कर सकते हैं। हम लोग क्या कर सकते हैं कि ट्रांसफॉर्मेंट्स को चेक करने के लिए हम उसी कल्चर मीडिया पर उन्हें ग्रो करेंगे जहाँ पे एंटीबायोटिक्स प्रेजेंट होंगी, है ना। तो जैसे अगर मैंने एग्जांपल लिया एम्फिसिलिन रेजिस्टेंट जीन का, अगर मैं चेक कर रही हूँ कि कौन-कौन से बैक्टीरिया मेरे जो हैं एम्पिसिलिन रेजिस्टेंट है, तो मैं क्या करूंगी, एक कल्चर लूंगी जिसके अंदर एम्पिसिलिन डालूंगी, उसके अंदर बैक्टीरिया को ग्रो करूंगी, तो जो ग्रो कर गए वो मेरे ट्रांसफॉर्मेंट्स है, जो उसे रेजिस्ट नहीं कर पाए, क्योंकि नॉर्मल जो ई कोलाई सेल्स है उनके अंदर रेजिस्टेंस का जीन नहीं होता है, तो जिनके अंदर रेजिस्टेंस का जीन नहीं होगा मतलब वो क्या होंगे, हमारे नॉन ट्रांसफॉर्मेंट्स होंगे, और वो उस एम्फिसिलिन रेजिस्टेंट जीन कल्चर के अंदर ग्रो नहीं कर पाएंगे। सो एम्फिसिलिन प्रेजेंट कल्चर के अंदर जो ग्रो नहीं कर पाएंगे वो मेरे नॉन ट्रांसफॉर्मेंट्स हो गए, मैंने उनको एलिमिनेट करना है क्योंकि वो मेरे किसी काम के ही नहीं है। अगर वो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस शो कर रहे हैं तो ही तो वो मेरे काम के हैं ना, अगर नहीं कर रहे तो मेरे काम के नहीं है, तो मैं उन्हें एलिमिनेट कर दूंगी और जो ग्रो कर रहे हैं, जो ट्रांसफॉर्मेंट्स हैं, उनको मैं आगे ग्रो करवाऊंगी। Cloning sites. To link the foreign DNA, the vector need to have single recognition sites for the commonly used restriction enzymes, as presence of more than one recognition site within the vector will generate several fragments which will complicate the DNA cloning. तो क्या होना चाहिए वेक्टर्स के अंदर? हमारी क्लोनिंग साइट्स होनी चाहिए, वो साइट्स जिसके ऊपर रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स जो है काम करेंगे। और अगर एक से ज़्यादा क्लोनिंग साइट्स है तो क्या होगा, बहुत ही ज़्यादा क्लोनिंग का जो प्रोसेस है वो बहुत ही ज़्यादा हमारा क्या हो जाएगा, कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। तो उससे क्या होगा, सेवरल फ्रेगमेंट्स बन जाएंगे अगर बहुत सारे क्लोनिंग साइट्स हैं। मतलब रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स कितनी सारी साइट्स पे जाके क्लोन करेंगे, कितनी सारी साइट्स पे जाके कट करेंगे, तो कितने सारे फ्रैगमेंट्स बन जाएंगे। तो ये और नहीं तो क्या हमारा कॉम्प्लिकेट ही कर देगा, है ना। सो क्लोनिंग वेक्टर्स के क्या क्या हमारे फीचर्स होने चाहिए? सबसे पहला उसके अंदर ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन होने चाहिए, दूसरा सेलेक्टेबल मार्कर होना चाहिए, थर्ड ट्रांसफॉर्मेशन होनी चाहिए और फोर्थ क्लोनिंग साइट्स होनी चाहिए। So for example, you can ligate a foreign DNA at the BAM H1 site of tetracycline resistant gene in the vector PBR322. The recombinant plasmid will lose tetracycline resistance due to insertion of foreign DNA, but can still be selected out from the non-recombinant ones by plating the transformants on tetracycline containing medium. तो BAM H1 जो है हम उसके साथ जो है अपना फॉरेन डीएनए लिंक करेंगे और वेक्टर क्या होगा हमारा PB322। तो वो क्या होता है हमारा टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट जीन होता है। तो हम क्या करेंगे, ट्रांसफॉर्मेंट्स और नॉन ट्रांसफॉर्मेंट्स को अलग करना है तो हम एक कल्चर मीडियम पे क्या करेंगे, डाल देंगे। कल्चर किसका बनाएंगे हम, टेट्रासाइक्लिन कंटेनिंग कल्चर हो जाएगा। तो जो जो उस पर ग्रो कर पा रहे हैं वो हमारे टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट है, हमने उन्हीं को आगे लेके जाना है, और जो नहीं ग्रो कर पा रहे हैं हमने उसे एलिमिनेट कर देना है। So the transformants growing on ampicillin containing medium are then transferred on a medium containing tetracycline. The recombinants they will grow, पर जो नॉन रिकॉम्बिनेंट्स है वो नहीं ग्रो कर पाएंगे। In this case, one antibiotic resistant genes helps in selecting the transformants, whereas the other antibiotic resistant gene gets inactivated due to insertion. And this helps in the selection of recombinant. So insertional activation नाम की हमारी एक टर्म आती है जब हम लोग क्लोनिंग वेक्टर्स की बात करते हैं। तो क्लोनिंग वेक्टर्स में इंसर्शनल इनएक्टिवेशन नाम की एक टर्म आती है। So it is the selection of recombinants due to inactivation of antibiotics in a cumbersome procedure because it requires simultaneous plating on two plates having different antibiotics. So दो प्लेट्स लेते हैं हम, एम्फिसिलिन और टेट्रासाइक्लिन, ठीक है।
हमने लिया। सो, जो ट्रांसफॉर्मेंट्स हमारे ग्रो कर रहे हैं एम्फिसिलिन कंटेनिंग मीडियम पे, उनको हम लोग ट्रांसफर कर देंगे किस पे, टेट्रासाइक्लिन वाले पे। और पर जो रिकॉम्बिनेंट्स एम्फिसिलिन पे ग्रो कर रहे हैं पर टेट्रासाइक्लिन पे ग्रो नहीं कर रहे, पर जो नॉन रिकॉम्बिनेंट्स है जो दोनों एंटीबायोटिक्स पे ग्रो नहीं कर रहे वो निकल जाएंगे, पर जो एम्फिसिलिन पे ग्रो कर रहे हैं और टेट्रासाइक्लिन पे ग्रो नहीं कर रहे हैं वो उनको हम सेलेक्ट कर लेंगे। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, इंसर्शनल इनएक्टिवेशन बोलते हैं। A recombinant DNA it is inserted within the coding sequence of the enzyme beta galactosidase. So उससे क्या होगा, inactivation of the gene हो जाएगा for the synthesis of this enzyme. इस enzyme मतलब recombinant DNA हमने insert किया enzyme beta galactosido, beta galactosidase जहाँ पे कोड कर रहा था वहां पे हमने एक recombinant DNA को इंसर्ट कर दिया। तो उससे क्या होगा, हमारा, हमारा क्या होगा, उसकी वजह से जो जीन है जो सिंथेसाइज कर रहा है इस एंजाइम को वो इनएक्टिवेट हो जाएगा और इसे हम लोग क्या बोलेंगे, इंसर्शनल इनएक्टिवेशन बोलेंगे। So the presence of chromogenic substrate, it gives blue color of colonies of the plasmid in the bacteria does not have an insert. Presence of insert, it results into insertional inactivation and the colonies do not produce a color. These are identified as recombinant colonies. तो क्या करते हैं, बहुत ही इजी प्रोसीजर होता है, बहुत ही ज़्यादा इजी प्रोसीजर होता है। इसमें हम लोग क्या करते हैं, क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट लेते हैं, ठीक है। तो हमने क्या कर रखा है, हमने बीटा गैलेक्टोसिडेज वाली जो कोडिंग स्ट्रैंड है, जो कोडिंग एंजाइम है, उसको इनएक्टिवेट कर रखा है। तो जब हम उस क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट पे ट्रांसफॉर्मेंट्स और नॉन ट्रांसफॉर्मेंट्स को ग्रो करेंगे, सो जो नॉन ट्रांसफॉर्मेट्स हैं वो क्या करेगा, वो ब्लू कलर देगा, तो हमें पता चल जाएगा कि इसके अंदर इंसर्शनल इनएक्टिवेशन नहीं हुई है। पर जो ट्रांसफॉर्मेंट है वो क्या करेगा, वो ब्लू कलर नहीं देगा क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट में, वो व्हाइट कलर देगा। तो उससे हमें पता चल जाएगा ये हमारी रिकॉम्बिनेंट कॉलोनीज हैं। तो इसे हम लोग क्या बोलते हैं, इंसर्शनल इनएक्टिवेशन बोलते हैं, कि उस जीन को इंसर्ट करके हम लोग जो है इनएक्टिव कर देते हैं। So the vectors for cloning genes in plants and animals, Agrobacterium tumefaciens, जिसको हम लोग टी आई भी, अ, ए टी बी बोलते हैं, it is able to derive a piece of DNA known as T D N A to transform a s-, normal cell into a tumor and these tumor cells to produce the chemicals which are required by the pathogen. जो Agrobacterium tumefaciens है वो हमारा क्या है, डाइकॉट प्लांट्स का पैथोजन होता है। अगर हम क्या करें, अगर हम उसको डीएनए के अंदर इंसर्ट करेंगे वो क्या बनाएगा, टीडीएनए, जो कि नॉर्मल, जो हमारा नॉर्मल फंक्शनिंग प्लांट सेल है उसको किस में कर देगा, ट्रांसफॉर्म कर देगा। और वो क्या करेगा, उन ट्यूमर सेल्स को क्या करेगा, डायरेक्ट कर देगा, जिससे कि वो एक केमिकल प्रोड्यूस करेंगे जो कि पैथोजन के लिए रिक्वायर्ड है। So the retrovirus in animals have the ability to transfer normal cells into the cancerous cells. Retrovirus के अंदर भी एबिलिटी होती है कि वो नॉर्मल सेल्स को हमारे कैंसरस सेल्स में तब्दील कर देते हैं। So the tumor inducing plasmid of Agrobacterium tumefaciens have been modified into cloning vector having no more pathogenic to plant.
एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफिकेंस क्या करता है, हमारा टी डी एन ए बनाता है जो कि, अ, नॉर्मल सेल को ट्यूमर सेल में चेंज कर देता है और फिर वो एक केमिकल प्रोड्यूस करता है जो कि पैथोजन के लिए रिक्वायर्ड होता है। पर जो ट्यूमर इंड्यूसिंग प्लाज्मिड है हमारा एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफिकेंस का, उसको मॉडिफाई कर दिया है इनटू क्लोनिंग वेक्टर, जिसके अंदर कोई पैथोजेनिक एक्टिविटी नहीं है प्लांट के अगेंस्ट। सो रेट्रोवायरस को भी इसी तरीके से जो है मॉडिफाई कर दिया है कि वो जो है एनिमल्स को कोई पैथोजेनेसिस नहीं करेंगे। सो वंस अ जीन और a DNA fragment it has been ligated into a suitable vector, it is transferred into a bacterial, plant और एनिमल सेल, जहां पे वो मल्टीप्लाई करता है। तो हमने ये देख लिया कि वेक्टर के अंदर जब हम अपना जीन ऑफ इंटरेस्ट या फिर डीएनए ऑफ इंटरेस्ट को इंसर्ट करते हैं, उसके बाद में उसे प्लांट, एनिमल या फिर बैक्टीरियल सेल किसी होस्ट के अंदर डालना होता है। तो ये हमारा क्लोनिंग वेक्टर का E coli cloning vector P B R three two two का वो है स्ट्रक्चर है। तो इसके अंदर कितनी सारी रिस्ट्रिक्शन साइट्स है, हाइंड थ्री की है, इको आर वन की है, बैम एच वन की है, सैल वन की है, P U V, uh, P V U two की है, पी एस टी वन की है। तो ये क्या करता है, ये सारा और कुछ नहीं, ये बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेट कर देता है। इसके अंदर दो, um, uh, रेजिस्टेंट जीन भी है, antibiotic resistant gene, ampicillin resistant and tetracycline resistant. ये रहा इसका ओराई, ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन, ठीक है। आरओपी क्या करता है, codes for the proteins involve in the replication of plasmid. तो ओरी एरा, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन, ये सारे हमारे रिस्ट्रिक्शन एंजाइम की साइट्स हैं। तो इसलिए क्या कर देता है, जो ये, अ, P B R three two two है, इसके अंदर बहुत सारे रिस्ट्रिक्शन एंजाइम की साइट है, है ना, मल्टीपल साइट्स है। तो ये क्या करता है, कॉम्प्लिकेट कर देता है क्लोनिंग के प्रोसेस को, ये कॉम्प्लिकेट कर देता है, ठीक है। सो लास्ट हमें जो चाहिए होता है, जो हमारा टूल होता है, वो होता है हमारा कंपिटेंट होस्ट। सो कंपिटेंट का मतलब क्या है कि वो जो चेंजेस है उसको लेने के लिए बिल्कुल तैयार है, वो चेंजेस को लेने के लिए बिल्कुल ही तैयार है। So the simple chemical treatment with the divalent calcium ions, it increases the efficiency of the host cell. So वो क्या करता है, जो हमारे कैल्शियम आयंस होते हैं, जब हम उनको, जो डाइवेलेंट होते हैं सी ए प्लस टू, इनको जब हम, अ, कंपिटेंट, कंपिटेंट होस्ट को इस कैल्शियम आयंस के साथ जो है ट्रीट करते हैं, तो वो क्या करता है, एफिशिएंसी बढ़ा देता है होस्ट सेल्स की, जिसकी वजह से वो इजीली जो है रिकॉम्बिनेंट डीएनए के प्लाज्मिड्स को ले सकते हैं। तो हमें ये पता चल गया कि जो स्पेशल केमिकल ट्रीटमेंट है वो किसके होता है, डाइवेलेंट कैल्शियम आयंस की वजह से होता है, ठीक है। डाइवेलेंट कैल्शियम आयंस के अंदर जब हम कंपिटेंट होस्ट को ट्रीट करेंगे तो वो एफिशिएंसी बता दे, बढ़ा देता है होस्ट सेल्स की, जिससे कि वो R D N A plasmid easily accept कर सकते हैं। So the R D N A, R D N A का फुल फॉर्म क्या है हमारा, रिकॉम्बिनेंट डीएनए। हम शॉर्ट में इसे यूज करेंगे आर डीएनए, ठीक है।
So rDNA can also be transformed into the host cell by incubating both on the ice. Ice पे भी कर सकते हैं कि आरडीएनए और होस्ट सेल को हमने आइस के ऊपर रख दिया और 42 डिग्री सेल्सियस पे हमने उसे रख दिया फिर बाद में, और फिर हमने फिर से बैक से उसे आइस पे रख दिया। तो हम क्या कर रहे हैं, आइस, हीट, फिर आइस, ये इस पे हम लोग ऐसे होस्ट डीएनए को, होस्ट को हम लोग घुमा रहे हैं विद रिकॉम्बिनेंट डीएनए। ये हमारा क्या होता है, हीट शॉक मेथड होता है। हीट शॉक मेथड होता है, उससे क्या होता है, बैक्टीरिया जो है कॉम्पिटेंट हो जाता है, एफिशिएंट हो जाता है, जिससे कि वो हमारा वेक्टर ले ले। माइक्रो इंजेक्शन मेथड भी हम लोग यूज कर सकते हैं, जिसमें आर डीएनए को हम लोग डायरेक्टली इंजेक्ट कर देते हैं सेल्स के न्यूक्लियस के अंदर by using glass micro pipette. So हमने कौन कौन से मेथड देखे? सबसे पहले हमने देखा divalent calcium atom, calcium ion method. उसके बाद में हमने देखा हीट शॉक मेथड, जिसके अंदर पहले आइस पे रखते हैं, फिर हीट करते हैं, फिर आइस पे रखते हैं, तो उससे जो हमारा होस्ट है वो कॉम्पिटेंट बन जाता है। और लास्ट हमने देखा माइक्रो इंजेक्शन मेथड, जिसके अंदर हम लोग जो है आरडीएनए को डायरेक्टली इंजेक्ट कर देते हैं न्यूक्लियस ऑफ द सेल्स में थ्रू द ग्लास माइक्रोपाइपेट। उसके बाद में हमारा आता है बायोलिस्टिक्स जीन गन मेथड, जो कि क्या होता है, आरडीएनए को डायरेक्टली इंट्रोड्यूस जब हम लोगों को करना होता है प्लांट सेल के अंदर। इसके अंदर क्या होता है कि जो माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स होते हैं हमारे गोल्ड या फिर टंगस्टन के, उसको हम लोग कोट कर देते हैं with the DNA of interest और उसको सेल्स के अंदर बम्बार्ड कर देते हैं। किसके अंदर कर देते हैं? सेल्स के अंदर बम्बार्ड कर देते हैं। तो क्या होगा, या तो हमने टंगस्टन लिया, गोल्ड लिया, उसके आसपास हमने डीएनए जो है हमारा इंटरेस्ट का उसे लेयरिंग कर दी उसकी, उसको कवर कर दिया उससे, और उसके बाद में उसको जो है हम लोग होस्ट के अंदर सीधा बम्बार्ड कर देते हैं। जो लास्ट मेथड होता है वो हमारा लास्ट होता है डिसआर्म्ड पैथोजन। जैसे कि वेक्टर्स जो मैंने आपको बताया एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफिकेंस, वो क्या करते हैं, वो सेल के अंदर जब हम उसे अलाउ करेंगे वो क्या करेंगे, ट्रांसफर कर देंगे रिकॉम्बिनेंट डीएनए को होस्ट के अंदर। सो हमने टोटल पांच मेथड देखे हैं। कितने मेथड देखे हैं? पांच मेथड देखे हैं। तो एक बारी आ, हम लोग गो थ्रू कर लेते हैं हमने आज क्या क्या पढ़ा है, ठीक है। एक बारी हम लोग गो थ्रू कर लेते हैं। हमने देखा है बेसिकली आज tools of recombinant DNA technology, जो हमारे की टूल्स होते हैं। सबसे पहला आता है हमारा रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स। रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स को हम लोग कॉमनली क्या बोलते हैं, मॉलिक्यूलर सिजर्स बोलते हैं, जो कि या तो एंड्स पे कट करेगी डीएनए या फिर बीच में कट करेगी। जो एंड्स पे करते हैं उसे एक्सोन्यूक्लियस बोलते हैं, जो बिल्कुल सेंटर में करते हैं उसे एंडोन्यूक्लियस बोलते हैं। ये स्पेसिफिक जो है रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स कुछ स्पेसिफिक सीक्वेंस को आइडेंटिफाई करते हैं, जिसे क्या बोलते हैं, रिकॉग्निशन सीक्वेंसेस। जिसे क्या बोलते हैं, रिकॉग्निशन सीक्वेंसेस। तो रिकॉग्निशन सीक्वेंसेस के अंदर बेसिकली जो एंडोन्यूक्लियस आइडेंटिफाई करती है वो होते हैं हमारे पैलिंड्रोमिक सीक्वेंसेस होते हैं। वो सीक्वेंसेस जिनको हम आगे से पढ़े पीछे से पढ़े वो सेम ही पढ़े जाते हैं, दे आर रेड सेम।
सो, जब फॉरेन डीएनए को हमें वेक्टर डीएनए के साथ ज्वाइन करना होता है, कौन सा एंजाइम काम करता है हमारा? डीएनए लाइगेज करता है। कौन सा करता है? डीएनए लाइगेज करता है। उसके बाद में हम सेपरेट कैसे करते हैं डीएनए फ्रैगमेंट्स को? By the process of gel electrophoresis. जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है, पहले हमारा एक मैट्रिक्स होता है अग्रोस, उसके उसके अंदर जो होता है हम डीएनए को लोड करते हैं और इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर हम जो है डीएनए को रन करते हैं। अब डीएनए हमारा नेगेटिवली चार्ज है तो वो एनोड की तरफ भागता है। जो लार्जर सेगमेंट्स होते हैं वो पीछे रह जाते हैं और जो स्मॉलर सेगमेंट्स होते हैं वो आगे भाग जाते हैं। तो इससे हमें बहुत ईजीली हो जाता है आइसोलेट करने के लिए कि कौन सा सेगमेंट जो हमारा इंटरेस्ट का सेगमेंट है हम उसे आइसोलेट करके जो है वेक्टर के अंदर इनकॉर्पोरेट कर दें। इसको हम लोग कैसे देख पाते हैं? By staining through ethidium bromide in the UV rays. और इसके आइसोलेशन को क्या बोलते हैं? डीएनए को सेपरेट करके जो आइसोलेट करते हैं थ्रू द जेल, उसे हम लोग क्या बोलते हैं? इल्यूजन बोलते हैं। नेक्स्ट हमारा टूल आता है क्लोनिंग वेक्टर्स। क्लोनिंग वेक्टर्स हमारे कौन कौन से होते हैं? प्लाज्मिड्स होते हैं और बैक्टीरियोफाजेस। क्यों? क्योंकि इनका कॉपी नंबर बहुत ज़्यादा होता है। जब ये किसी भी डीएनए के अंदर, किसी भी होस्ट के अंदर जाते हैं, ये नंबर ऑफ कॉपीज अपनी बनाते हैं, तो इसलिए हम लोग इन्हें क्लोनिंग वेक्टर्स की तरह यूज करते हैं। अब जो क्लोनिंग वेक्टर्स होते हैं उनके अंदर क्या-क्या चीज़ें होनी ज़रूरी होती है। सबसे पहला ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन। सबसे पहला क्या होता है? ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन, जिससे कि जो डीएनए है वो लिंक होता है, वो आगे रेप्लिकेट कर पाता है। दूसरा हमारा क्या होता है? सेलेक्टेबल मार्कर होता है। ओरी के साथ साथ हमें सेलेक्टेबल मार्कर चाहिए होता है जो कि आइडेंटिफाई और एलिमिनेट करता है between the non transformant and the transformant cell. So transformation क्या होता है? वो एक प्रोसीजर होता है जिसकी वजह से जो पीस ऑफ डीएनए है वो इंट्रोड्यूस होता है into the host cell. Cloning sites, to link the foreign DNA the vector need to have single recognition site. कुछ कुछ रिकॉग्निशन साइट्स होती हैं फॉर द रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स के लिए रिकॉग्निशन साइट्स होनी बहुत ज़रूरी है। अगर एक रिस्ट्रिक्शन एंजाइम की एक ही रिकॉग्निशन साइट है तो वो बहुत अच्छा है, वो बहुत ईजी कर देता है क्लोनिंग का प्रोसेस। पर कई कई जैसे कि P B R three two two के अंदर क्या है कि मल्टीपल रिकॉग्निशन साइट्स है, तो वो थोड़ा कॉम्प्लिकेट कर देता है। उसके बाद में हमने एक टर्म पढ़ी थी इंसर्शनल इनएक्टिवेशन। इंसर्शनल इनएक्टिवेशन किस लिए यूज होता है? It is use for the selection of non recombinants from the recombinants. ठीक है, लास्ट हमारा आता है जो हमें टूल चाहिए होता है वो होता है कॉम्पिटेंट होस्ट। कॉम्पिटेंट होस्ट क्या होता है? जो कि रेडिली एक्सेप्ट कर ले वेक्टर डीएनए को having the foreign DNA of interest. किसकी मदद से होता है? First through the divalent calcium ions. अगर हम लोग ट्रीट करते हैं होस्ट को, वो एफिशिएंसी बढ़ जाती है होस्ट सेल्स की। दूसरा बाय हीट शॉक मेथड, पहले आइस पे रखा फिर हीट किया फिर आइस पे रखा, उससे भी हमारा होस्ट जो है कॉम्पिटेंट बन जाता है। फिर हमारा आता है माइक्रो इंजेक्शन मेथड, जिसके अंदर ग्लास माइक्रो पाइपेट की वजह से हम जो है आर डीएनए, हमारा जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए है उसे डायरेक्टली न्यूक्लियस के अंदर इंजेक्ट करते हैं।
फिर हमारा आता है बायोलिस्टिक्स या फिर जीन गन मेथड, जिसके अंदर क्या होता है, प्लांट सेल्स के अंदर जो है हम लोग आरडीएनए डायरेक्टली इंसर्ट करते हैं by coating the DNA of interest on tungsten और गोल्ड। जो लास्ट मेथड होता है वो हमारा डिसआर्म्ड पैथोजन मेथड होता है, जिसके अंदर हम एक पैथोजन लेते हैं, उसको हम लोग अलाउ करते हैं टू इन्फेक्ट द सेल, जिसकी वजह से वो ट्रांसफर कर देता है recombinant DNA into the host. तो चलते हैं अपने मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पे। So the first question is, transgenic plants are developed by A, introduction of the foreign genes, B, clone and genetic modified genes, C, genetic engineering या फिर D, purified genes. जो ट्रांसजेनिक प्लांट्स हैं, ट्रांसजेनिक प्लांट्स क्या होते हैं हमारे जेनेटिकली इंजीनियरिंग, इंजीनियर्ड प्लांट्स होते हैं, जेनेटिकली इंजीनियर्ड प्लांट्स होते हैं जिनके अंदर हमारा फॉरेन डीएनए ऑलरेडी इंसर्टेड होता है। तो वो कैसे होते हैं, उनको कैसे डेवलप किया जाता है? By introducing of the foreign genes. A इसका करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि वो जेनेटिकली इंजीनियर्ड प्लांट्स हैं, उनके अंदर बाहर का एक जीन जो है गया हुआ है, हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट उसके अंदर गया हुआ है। तो वो कैसे डेवलप होते हैं? By the development, by introduction of the foreign genes. Okay, so first question हमारा हो जाता है। सेकंड क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं, the two microbes found to be very useful in genetic engineering. कौन से दो माइक्रोब्स हैं जो हमारे जेनेटिक इंजीनियरिंग के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज्यादा यूजफुल है? A E coli and Agrobacterium tumefaciens, B Vibrio cholerae and tailed bacteriophage, C Diplococcus and Pseudomonas, या फिर D crown gall bacterium and Caenorhabditis elegans, यानी कि सी एलिगेंस। कौन से ऐसे दो हैं जिनका नाम हमने बहुत ही ज्यादा अभी सुना? कौन से दो माइक्रोब्स हमें सबसे ज्यादा यूजफुल मिले हैं? Escherichia coli and Agrobacterium tumefaciens. हमारा ऑप्शन ए करेक्ट है। वेरी गुड, ऑप्शन ए हमारा करेक्ट है। Then question third, the restriction endonuclease, वो कहाँ पे कट करता है एंजाइम, कहाँ पे कट करता है डीएनए को? One strand of the DNA at specific site, both strand of the DNA, C both strand of the DNA at any side, या फिर single strand of RNA. See जो रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस होते हैं वो करते हैं तो स्पेसिफिक साइट पे ही कट है, है ना, स्पेसिफिक साइट पे ही कट करते हैं। तो स्पेसिफिक साइट का अगर हम लोग देखें तो एनी साइट वाला हमारा एलिमिनेट हो जाता है, सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए भी कट हो जाता है क्योंकि डबल स्ट्रैंडेड डीएनए पे ही कट करते हैं। तो ये हो सकता है कि अगर वो दोनों स्ट्रैंड पे कट कर रहे हैं तो वन स्ट्रैंड कैसे आएगा? ऑप्शन बी इसका करेक्ट है, बोथ स्ट्रैंड ऑफ डीएनए पे करता है at specific site, at specific site. कौन सी होती है वो स्पेसिफिक साइट? वो स्पेसिफिक साइट होती है हमारी रिकॉग्निशन साइट, जो कि पैलिंड्रोमिक सीक्वेंसेस होते हैं।
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The restriction endonucleases they are most widely used in recombinant DNA technology. They are obtained from, कहाँ से ऑब्टेन करते हैं हम लोग रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेजेस को? प्लाज्मिड से, प्रोकैरियोटिक सेल से, बैक्टीरियोफाजेस से या फिर बैक्टीरिया सेल से। रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस हम लोग कहाँ से ऑब्टेन करते हैं? प्लाज्मिड से तो नहीं करते, प्रोकैरियोटिक सेल से भी नहीं करते, बैक्टीरियोफाजेस से भी नहीं करते, बैक्टीरियल सेल से भी नहीं करते। हम लोग करते हैं इन्हें बैक्टीरियोफाजेस से। किससे करते हैं? बैक्टीरियोफाजेस से। रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस हमारे किससे आते हैं? बैक्टीरियोफाजेस से। प्लाज्मिड से नहीं आते, प्रोकैरियोटिक सेल से नहीं आते और बैक्टीरियल सेल से नहीं आते हैं। बैक्टीरियोफाजेस से ये हम लोग लेते हैं। So the last question of today's session is, in genetic engineering antibiotics are used as selectable markers to select healthy vectors to keep a culture of free of infection as sequences from where replication starts. A, B, C, D क्या होगा? एंटीबायोटिक्स को हमने कैसे यूज किया है? As selectable markers. In insertional inactivation के अंदर भी हमने एंटीबायोटिक्स को यूज किया है। और सेलेक्टेबल मार्कर्स क्यों? क्योंकि ये आइडेंटिफाई करने में मदद करती है ट्रांसफॉर्मेंट्स फ्रॉम नॉन ट्रांसफॉर्मेंट्स, है ना। ये आइडेंटिफाई करने के लिए मदद करते हैं कि अगर उस एंटीबायोटिक कल्चर पे रेजिस्टेंट वाला जीन ग्रो कर रहा है तो मतलब वो ट्रांसफॉर्मेंट है, और जो ग्रो नहीं कर पा रहा है बैक्टीरिया मतलब वो ट्रांसफॉर्म हुआ ही नहीं, वो नॉन ट्रांसफॉर्मेंट है, तो उसे हमें एलिमिनेट करना है। तो बच्चों ये था हमारा आज का लेक्चर जिसके अंदर हमने पढ़ा क्या, tools of recombinant DNA technology. अगले वाले लेक्चर के अंदर हम क्या पढ़ेंगे, पूरा process of recombinant dna technology. तो बच्चों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना है, शेयर करना है और सब्सक्राइब करना है adda247 school के चैनल को। Thank you for watching the video, bye bye.